अभी तो सरपंचिस, क्योंकि सरपंचों का जब चुनाव हुआ, उस समय भी कुछ बातें हमने घुशित की थी, एक विचार ऐसा इस पर बना था कि ये सारे काम जनता के जो लिए काम किये जाते हैं, उनको अधिक से अधिक पारदर्शी बनाना और जो काम ठीक न करें उसको जवाब दे बनाना, इसका भी हमने का भ्यान लिया है, जितना पैसा हम भेजेंगे, जो कि टेकनोलोजी का जमना आ गया है, तो टेकनोलोजी से हर चीज़ को मोनिटर भी किया जा सकता है, वो समय खतम हो गया कि जब कोई प्रधानमंत्री भी ये कहता था कि एक रुपया जा जाएगा, तो एकी रुपया थाते में नीचे जाएगा, बीच में कोई स्कोप नहीं है, उसमें से कोई एक भी पैसा निकाल ले, इसलिए उस पारदर्शिता को लाने के लिए, ई टेंडिंग के विवस्था में शुरू की थी, और ई टेंडिंग के विवस्था में एक जो के पहले तो तकरीबन बड़ी राश्री का काम सरपंच इट एंडिंग के बनाई करवाते थे, लेकिन इस बार एक लिमिट लगाई थी हमने पहले तो दो लाख रुपे की, कि दो लाख रुपे से नीचे के जो काम हैं, वो लोग कोटेशन के अधारप करा सकते हैं, दो तो थोड़ा विबाद हुआ के नीचे 2 लाख रुपे बहुत कम हैं, इससे तो शाद एक गली भी नीवनती है, फिर हमें अलग लग से चोटे-चोटे काम कराने पड़ते हैं, उस उनकी मांग को धार में रखते हुए मांग तो बहुत ज्यादा थी, लेकिन हमने से विचार से उपर संख्या थी, जहां मेरा संबोधन हुआ, और मैंने खुल करके पूछा, मैंने इट एंड दिंग के विशह में हमको जो महारा स्टेंड है ठीक है के नहीं हैं, तो सब ने हाथ खड़े करके खुब तालियां बजा करका कि यह बहुत अच्छा स्टेफ है, इससे ब्र मैं यह तो नहीं कह सकता कि हर एक सरपंच मान गया होगा, लेकर अधिकाज सरपंचों ने हमरी बात मान करके और काम कराने शुरू कर दिये हैं, हमने इसमें थोड़ा उनकी डिवान को ध्यान में रखते हुए, अभी निरने लिया है कि यह दो लाग की बजाए इस लिमिट क हुई है, उनकी इसको सुगार किया कि जो भी कृटेशन का काम होगा, लिमिट जा कुछ भी होगी, लेकिन उसका ऑड़िट यह ज़रूर होगा, और ऑड़िट का सिस्टम भी अब जिसको करना चीए कि ऑनलाइन प्रणाली से ही होगा, ऑनलाइन प्रणाली से ही उसके जो ए परचलित हैं, एक है HSR rates, हरियना schedule rates, दूसरे है DC rates, लोकल लवल पर DC rates शाद इसलिए बनाये गए हैं, कि हर जले में इस प्रकार की चीजों के rate for differ करते हैं, चाहे rate का rate है, चाहे इटो का rate है, चाहे टाइल्स का rate है, क्योंकि जो बल्की material होता है, उस rate को वहां के local प्रसिती के साब से रफना पड़ता है, उसका rate कितना लगता है, कि दूर से लाना पड़ता है, इसलिए एक ही rate नहीं रखा जा सकता, जहां इंटे बनती हैं, वहां थोड़ी सस्ती मिलेगी, जहां इंटे बनती ही नहीं है, दूर से आते हैं, तो स्वाभावी का rate से बहुत ब़ुदा प्रकिशन उसका फ्रेट में जाएगा यह इस्तिती मिटी की रेट की इंटर्लोकिंग टायलिस की कभी-कभी मजदूरी भी अलग लग होती है कुछ थानों पर मजदूरी सस्ती होती है कहीं कहीं तो उन रेट का फुड़ा डिफरेंस यह हमेशा रहता रहा है इसमें अब उनकी मांग कहा थी कि इन रेट को रियल लेवल पर लाया जाया जाया जो मार्किट रेट है हमने निर्णे करके उनको बता दिया है कि कुछ आइटम्स कास करके जैसे इंटर्लोकिंग आइटम्स हैं जो एक स्टेंड कुछ तरह किया जा सकता उसका इसका रेट कंट्रैक्ट करेंगे हर जिले का लोग का है जिलेका है सर उससे ब्लॉक लेवल पर अगर कोई वेरीएशन आते हैं तो क्याप्चर करते हैं बड़ ब्लॉक लेवल पर करता हैं इंटर्लोकिंग का जो रेट व्यक्ति से कुछ नगुशेशंग करके सस्ता भी लना चाहता तो ले सकता लेकिन maximum rate वही होगा गहरा एक कंट्रेक्ट होगा एक जो क्ट्रेक्ट करेंगी जो उसमें रेट मेचिंग जो करेंगी एल्वन को उनको सब को स्प्लाई करने का अफसर दिया जाएगा किसी से भी मैटियर जो है लिया जा सकता है हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और